अगर आप देख रहे हैं ड्वाइफ ओपीस आज मैं आपके लिए लेकर रहा हूं महिंदा की सबसे ज़्यादा विकने वाली विलेज कार का लेटेस्ट अबडेट जी हां महिंदा की बुलेरो नियो जो बहुत जल्द भारती बाजार में लॉंच होने जा रही है वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पढने हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कर दे ताकि हमारी लिटिस वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं महिंद्रा की upcoming car जो भारतिय बाजार में बहुत जल्द launch होने वाली है इस गाड़ी में आपको क्या-क्या feature मिलने वाले हैं, इसके exterior और anterior में क्या-क्या मिलेगा आईए देखते हैं इस गाड़ी का look काफी हद तक TUV300 से inspired है इसके front में आपको काफी attractive front grill मिल जाते हैं, projector headlam मिल जाते हैं साथी नीचे fog lamp का option मिल जाता है, rear and front में आपको skid plate का option भी मिल जाता है और वही new blero में आपको daytime running light का option भी मिल जाता है वही tire size में आपको 16 inch और 17 inch का option मिल जाता है वहीं गाड़ी में आपको डियू टोन और मोनो टोन कलर्स के ऑप्शन भी मिल जाते हैं महिंद्रा की नियू बुलैरो नियो आपको पहले से काफी बैटर क्वालिटी के साथ इंडिया में मिल सकती है तो अब ये विलेज कार नहीं रही इसे शहरों में भी लोग अब पसंद करेंगे बात करें इंटीर की तो अब आपको नियू बुलैरो नियो में काफी प्रीमियम कॉलिटी के इंटीर मिल जाते हैं वो भी सॉफ्ट डेश्बोर्ट के साथ साथ से आठ लोगों के बैटने के लिए काफी स्पेस मिलता है और वहीं इंफोटेन्मेंट में आपको 7 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेन्मेंट सिस्टम मिलता है जो सपोर्ट करता है नेविगेशन, एंड्रोइड ओटो, एपल कार प्ले वहीं नई बुलेरो में आपको ऑटोमेटिक क्लेमेट कुंट्रोल का फीचर तो मिलता ही है वहीं सीट पर आपको मैनूल हाइट अर्जस्टिबल का फीचर भी मिल जाता है और सभी डोस पर आपको पावर विंडो का ओप्शन मिल जाता है वहीं rear passenger के लिए भी काफी ध्यान रखा गया है rear में आपको mobile charge करने का port मिल जाता है rear AC vents मिल जाते है और वही manual headdress का feature मिल जाता है और वही seat में आपको fabric a policy seat का ही option मिलता है तो ये थे गाड़ी के कुछ features बात करें safety की तो इसमें आपको high strength still body मिलती है front में दो airbags मिलते हैं ABS with EBD, ISO fixture lock, reverse parking camera, speed alert system और वहीं front में आपको disc brake के option मिल जाते है इतने सारे advanced feature के साथ ये गाड़ी अप city drive के लिए भी काफी बहतर हो सकती है बात करें इस गाड़ी के price की तो तकरीबन 8,50,000 से लेकर 10,50,000 actual home price हो सकता है इस गाड़ी का इंडिया में बात करें गाड़ी के engine kit इस गाड़ी में आपको in-line 4 cylinder 1.5 liter का diesel engine मिलता है जो produce करता है 100 bhp की power वहीं गाड़ी में आपको 5A speed manual transmission और automatic transmission का option मिल जाता है अगर आप भी Mahindra की नई बुलैरो लेना चाते हैं तो आप थोड़ा wait कर सकते हैं पिवाली के आज पास इस गाड़ी को इंडिया में launch किया जाएगा तो कैसी लगी है आज की हमारी ये वीडियो comment section में लिखना न भूले मेहनत मेरी प्यार आप सभी का वीडियो को ऐसी लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं ऐसी एक इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तिल देन ड्राइसेफ